जन्पर संबल के भेजोई एवम नखासा थाना चेतरों में पुलिस ने अवेज शत्र फेक्ट्रियां पकड़ी तीन अभ्योक्तों से 66 बने एवम 18 बने शत्र बरामत। जन्पर संबल के भेजोई एवम नखासा थाना चेतरों की पुलिस ने मुग्विर की सूचना पर ठापा मारते हुए तीन अभ्योक्तों को अवेज शत्र बनाते हुए दबोच लिया जिनसे करीब 66 बने एवम 18 बने हत्यार बरामत किये गए हैं तथा दो अभ्योक्तों मोके स भागने में सफल रहें जिनकी तलाश की जा रही है गिरफतार किये गए अभ्योक्तों के विरुद्विदिक कारवाई की जा रही है जनतों संभल में आपरेशन JCB के तहत अभ्योक्तों के खिलाफ लगातार अभ्यान चलाया जा रहा है जिसमें आज दो सफ्ट्र फैक्ट्री पकड़ी गई है जिसमें एक सफ्ट्र फैक्ट्री में कुल 22 अभ्य दसले दूसरे में 21 अभ्यान चलाया इसके तहट लगातार कारवाईया की जा रही है टोटल अभी तक 45 बने और 21 बने कुल 26 अभ्य दसले पकड़े गए है 66 अभ्य दसले पकड़े गए है और इनके साथ जो अपराधी है लगातार की ये सफ्र बनाने का काम कर रहे है या सब्सक्रियूज करने का काम कर रहे हैं ऐसे भी अपराधी लगातार पकड़े गए हैं तीन मुख्य अभी हैं जो संसुल्द यामीन और दिलसाद और मोहमत अकील ये पकड़े गए हैं इसमें से दिलसाद अभी फराद है इसके किलाब कारवाई की जाएगी और लगाता और अभी तक 67 अभाई दसल है और कम से 16 लोग पकड़े के ये लगातार शेत्र में बेच रहे थे सस्ते कष्टे और तमंचे और बंदूग जो है ये सस्ते दामों में 7,000, 6,000 और 15,000 रुपए में बेच देते थे और इसी से ये कमाई करते थे लगातार ये इसी सस्त्र बन करके बिकरी का कारी कर रहे थे जिसमें 12 बोष 6,000 रुपए में 315 बोष 7,000 रुपए में और बंदूग फंद्राजार हुआ में बेच देते लगातार सप्लाइ कर रहे थे और आइसा अभियान भी लगातार चलता रहे गा खितन में जो भी ऐसे अबह अबया दला मनाने वा उनके खिलाब की अबियान जारी रहेगा लगाता है